हेलो व्यूअर्स, मैं सुरेंद्र राय फ्रॉम आरा बिहार स्वागत करता हूं आपको अपने चैनल Astro SIR में और उम्मीद करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया होंगे। मित्रों, आज मैं चर्चा करने जा रहा हूं मालव्य योग के बारे में। मालव्य योग पंच महापुरुष राजयोगों में से एक होता है जो शुक्र की वजह से लगता है। जब भी ये ऊंच का होकर या स्वराशि के होकर केंद्र में जाते हैं तो उस व्यक्ति की कुंडली में मालव्य योग लगा देते हैं। तो जो भी व्यक्ति अगर बचपन से मालव्य योग लेकर पैदा हुआ है तो वैसा व्यक्ति अत्यंत प्रभावशाली होता है, राजा के समान सुख भोगता है, ऐश्वर्यशाली होता है, विभिन्न कलाओं की जानकारी उसके पास होती है और वह व्यक्तित्व का धनी होता है। लेकिन यदि ऐसा नहीं है तो कोई बात नहीं, अल्प समय के लिए ही मात्र यह 15 फरवरी से लेकर 11 मार्च 2023 तक यह योग लगने जा रहा है। इससे छह राशियां निश्चित रूप से प्रभावित होगी। चार राशियां तो मालव्य योग की वजह से प्रभावित होगी, मिथुन राशि, कन्या राशि, धनु राशि और मीन राशि। इन चार राशियों पर तो मालव्य योग लगेगा, लेकिन इसके साथ साथ दो राशियां जो खुद शुक्र की हैं, तुला राशि और vrish rashi, ये राशियां भी किसी राजयोग से कम परिणाम नहीं देने वाली। हालांकि शुक्र पाप कर्तरी योग के प्रभाव में भी जा रहे हैं, लेकिन चूंकि वहाँ बृहस्पति बैठे हुए हैं और शनि शुक्र के मित्र होते हैं, अतः यह प्रभाव उन पर नहीं लागू होगा। इस प्रभाव को वे नलिफाई कर देंगे, उससे प्रभावित नहीं होंगे और जो भी शुभ फल प्राप्त देना होगा वो निश्चित तौर पर आपको देंगे। आइए हम जानते हैं कि इस अल्प अवधि के लिए जिन चार राशियों पर मालव्य योग लगने जा रहा है उनका क्या परिणाम होने वाला है। तो सबसे पहले हम मिथुन राशि को लें। मिथुन राशि पर दसम भाव में यह योग लगने जा रहा है। दसम भाव कैरियर का होता है, तो जो भी व्यक्ति इस समय में अपने कैरियर को सुधारना चाहते हैं मिथुन राशि वाले, उनके लिए यह बहुत ही अच्छा समय है। इस वक्त में आप बहुत एक अच्छा निर्णय ले सकते हैं अपने कैरियर से रिलेटेड। यदि आपने किसी तरह का कैरियर से रिलेटेड प्लानिंग किया हुआ है तो इस अवधि में आप पूरा करने की कोशिश कीजिए। आप थोड़ा सा अपना मन बनाइएगा तो पूरी उम्मीद है कि यह पूरे जोश और खरोश से आप इसको कर पाइएगा, क्योंकि समय अच्छा है और इस समय का आप फ़ायदा उठा लीजिए। हाँ, एक बात को लेकर आपको ध्यान देना होगा कि इसमें कुछ खर्च भी आएंगी, तो खर्च आपका ज़रूरत से ज़्यादा नहीं हो जाए, इस बात को आपको ध्यान देना होगा।
जो भी मिथुन राशि के व्यक्ति हैं, अगर पढ़ाई लिखाई में है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम वगैरह दे रहे हैं, तो यह समय बहुत ही अच्छा है। आप कहीं इंटरव्यू फेस कर सकते हैं, कोई एग्ज़ाम वगैरह का परीक्षा दे रहे हैं तो यह एग्ज़ाम के लिए समय भी बहुत अच्छा है। अतः कुल मिलाकर मात्र 20-25 दिनों का ही एक ऐसा समय आपके जीवन में आ रहा है, यदि आप इसका सही यूज करते हैं, यूटिलाइज करते हैं, तो निश्चित ही आगे आने वाले भविष्य के लिए यह बहुत ही बढ़िया होगा। अब आइए हम देखते हैं कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहेगा यह योग। कन्या राशि वालों के लिए यह सप्तम भाव में योग लग रहा है। सप्तम भाव शादी विवाह का होता है, व्यवसाय का होता है। यदि आप बहुत दिनों से अपने कोई नया कारोबार करने की सोच रहे हैं या अपने व्यवसाय को बढ़ाना चाहते हैं तो यह बहुत ही उचित समय है। आप इसमें बेझिझक आप अपने व्यवसाय को बढ़ा सकते हैं या कोई नया कारोबार कर सकते हैं। जहाँ तक धन का सवाल है, धन स्वतः आपके पास आएगा, चल कर आएगा, आप देखते रहिएगा उस समय में। यानी यह समय आपके धन आगमन के लिए भी सही है। हाँ, शादी विवाह यदि इस समय में आप करना चाहते हैं या इस समय में शादी विवाह को लेकर कोई फैसला लेना चाहते हैं तो यह समय बहुत बेहतरीन है। आप इस समय का फ़ायदा उठाइए, शुक्र आपका पूरा साथ देंगे। हाँ, जो लोग इंटरटेनमेंट के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, फिल्मों वगैरह में जाना चाहते हैं, सीरियल वगैरह में जाना चाहते हैं, तो यह समय आपके लिए उचित है। आप कोई भी फैसला इससे रिलेटेड करना चाहते हैं, कदम बढ़ाना चाहते हैं, तो निश्चित ही आप बढ़ाइए, इसमें आपको पूर्ण सफलता मिलेगी। अतः कुल मिलाकर यह समय आपके लिए बहुत बढ़िया है। मात्र 20-25 दिनों का ही समय है, लेकिन यह सुपर डुपर समय है, आप इसका जरूर फायदा उठाइए। अब आइए हम देखते हैं धनु राशि वालों पर कैसा रहेगा यह योग। धनु राशि वालों के लिए चौथे भाव पर यह योग लग रहा है। चौथा भाव भूमि, भवन, वाहन का होता है, तो निश्चित ही यह समय आपको, आप जिस चीज़ की इंतज़ार कर रहे होंगे वह चीज़ आपको देगा। अगर आप भूमि वगैरह का खरीदारी करना चाहते हैं या वाहन वगैरह खरीदना चाहते हैं, कोई मकान वगैरह का निर्माण कराना चाहते हैं, तो यह समय बिल्कुल आपके लिए सही है। इससे रिलेटेड यदि आप कोई फैसला लेना चाहते हैं तो यह समय बहुत उचित है, आप इस समय का ज़रूर फ़ायदा उठाइए। अब आइए हम देखते हैं मीन राशि वालों के लिए, मीन राशि के व्यक्ति के लिए कैसा रहेगा यह समय। तो मीन राशि के व्यक्ति के लिए यह खुद लग्न पर लग रहा है। आपका मनोबल ऊंचा रहेगा, आपके व्यक्तित्व का निखार होगा। आप जो भी थोड़ा सा संकोची विचार के हो गए होंगे, यह समय अब आ गया है कि आप उभर कर सामने आइए और अपनी निडरता, अपनी साहस से लोगों में अपनी पहचान बनाइए। हाँ, यदि आप किसी लंबी बीमारी से ग्रस्त थे, आपको इलाज नहीं मिल पा रहा था, तो यह समय ऐसा है कि आपको एक संजीवनी बूटी की तरह इलाज मिलेगा और निश्चित ही आप इस अवधि में सही हो जाइएगा। बाकी दो राशियां हैं, वृष राशि और तुला राशि।
इनके राशि स्वामी ऊंच के हो रहे हैं तो निश्चित ही इनके लिए बहुत ही अच्छा फल करेंगे। तुला राशि वालों का मनोबल बहुत ऊंचा चढ़ा रहेगा। इस समय में आपको कोई ना कोई शुभ समाचार अवश्य प्राप्त होगा। यह समय आपके लिए खुशियों भरा समय रहेगा और जितना आप खुशियाँ बटोरना चाहिएगा इस समय में आप बटोर सकते हैं। कोई ना कोई एक शुभ समाचार आपको ज़रूर प्राप्त होगा इस समय में। अतः मन खुशहाल रहेगा, दिल खुशहाल रहेगा आपका और यह समय बहुत ही अच्छा कटने वाला है। किसी भी तरह का प्लानिंग वगैरह आप करना चाहते हैं जीवन से रिलेटेड तो यह समय आपके लिए उचित है, आप कर सकते हैं। इसी तरह का कुछ वृष राशि वालों के लिए भी रहने वाला है। वृष राशि वालों का भी मनोबल ऊंचा रहेगा, कोई ना कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा और जो भी आप ज़िंदगी से रिलेटेड कोई फैसला करना चाहते हैं तो यह समय उचित है, आप कर लें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। तो मित्रों, आज के लिए इतना ही। यदि मेरा कंटेंट अच्छा लगे, वीडियो अच्छा लगे तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching. नमस्कार।